दामर प्लांट को आग के हवाले कर दिया जिससे गाहा के लोगों में दहसत का महल बना हुआ है दरसल दामर प्लांट में नक्सलियों ने बीती रात देड़ बजे सूलह ट्रकों को आग के हवाले कर दिया साथ ही में गेट पर तैनाद दो चौकीदारों को बंदक बना लिया मिली जानकारी के मताबिक इस घटना को अंजाम देने के लिए 50 से ज़्यादा नक्सलियों आये थी जो घटना को अंजाम देने के बाद जंगल की रास्ते भाग निकले जिसमें कुछ वर्दिधारी भी होने की बात कही जा रही है इस आंग जनी से करोर का ट्रक जल कर खाक हो गया है वहीं हमलावरों का पता लगाने के लिए पुलिस इलाकों में तलासी अभ्यान चला रही है ऐसे ही खबरों को देखने के लिए जुड़े रहें मैं था आपके साथ नरायन पांडी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें